Hello everyone, welcome once back to our channel cooking hub. लेकिन आज हम कुछ कुकिंग का नहीं, कुछ क्रिएटिविटी का लेकर आए हैं। तो देखिए, ये sakhiya wali rakhi सिखाऊंगी मैं आज आपको।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक वुडन का ऐसा प्लैंक लिया है, उस पर हमने इस फॉर्मेट में इसमें नेल्स जो हैं वो ठुकवा दिए हैं पहले से ही, तो आप ये रेडी कर सकते हैं। और साथ में हमने लिया है चीड़ जो आती है छोटी-छोटी, आप देख सकते हैं, मैं देखो अपने हाथ में लेकर दिखाती हूँ, ये कितनी छोटी साइज़ की चीड़ है। हम इतनी छोटी साइज़ की लेंगे तो वो और बढ़िया दिखेगी, बाकी आप बड़ी से बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं। और इन चीड़ के लिए हमने एक बहुत ही बारीक सुई का यूज़ किया है। और इतनी बारीक सुई में से धागा पिरोने के लिए हम इसका यूज़ करेंगे, जिसकी मदद से हम आसानी से इसमें धागा पिरो पाएंगे। तो चलिए अब देखिए मैंने क्या किया है, एक जो धा-, धागा नॉर्मली आता है सिलाई वाला, उसको डबल कर लिया है और लंबा ले लिया है। और देखिए इस तरह से हम पहले नेल से, जिस साइड फाइव नेल्स हैं उस तरफ से हम शुरू करेंगे इसे लपेटना, और इसे एकदम अच्छे से लपेट लेंगे। आप मानिए अराउंड बारह से तेरह बार आपने लपेटना ही है, मतलब अच्छा लपेटना है। और फिर एकदम तान के हम दूसरी तरफ लेंगे और उस तरफ तीन आटे देंगे। इसी तरह अब हम तीन तीन आटे देंगे और खींच खींच कर आगे की तरफ आटे देंगे। ध्यान रखिए आप इसे ढीला बिल्कुल ना छोड़ें, नहीं तो बनाने में जो राखी आपकी बनेगी उसमें मज़ा नहीं आएगा। इसे तान कर रखें थोड़ा। दोस्तों अगर आपके पास ऐसा वुडन प्लैंक ना हो तो आप क्या करें, तो आप कोई थर्माकोल हो मोटा तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और उसमें हम जो बोर्ड्स पे लगाते हैं वो पिन्स, वो यूज़ कर सकते हैं या ऑल पिन्स यूज़ कर सकते हैं, जैसा आपको सेट हो। देखिए ये फिफ्थ वाला जो इधर साइड का एंड का है उस पर अब हम इसे एंड कर देंगे एकदम अच्छे से आटे देकर। ये देखिए इस तरह का लेवल बिल्ड होना चाहिए। इन्हें एकदम जो वुडन प्लैंक है उससे सटके भी ना रखें, मतलब एकदम चिपका कर ना बनाएं, वरना आपको हाथ डालने में प्रॉब्लम होगी। थोड़ा ऊपर रखें। देखिए अब हम इसको कैसे यूज़ करते हैं वो मैं बता रही हूँ। सुई वाला पिरोने वाला वो जो है हमारे हाथ में रेड वाला, उसको हमने सुई में डाल लिया है और उसमें अब हम हमारा धागा डाल देंगे और फिर ये रेड वाले को आप खींच लीजिए। आपको जो धागा है वो सुई में आसानी से आ जाएगा। हो सकता है आप में से कुछ लोग इसे पहले से यूज़ करते हो, पर मैं सिखा रही हूँ इसलिए बताना मेरा काम है। तो देखिए धागा आ गया सुई में। ये जो लाल वाला है वो उसको हम निकाल लेंगे अब। तो ये धागा पिरो चुका है सुई में। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, नॉर्मल धागे के एंड में नॉट बांध लेंगे। बड़ा सा धागा लीजिए ताकि वो पूरी राखी हम एक धागे से बना लें। और सबसे पहले हमने सात मोती लिए हैं वाइट कलर के, सात चीड़ ली है। अब देखिए उसे हम नीचे से निकाल लेंगे। ये सब जो ये मैंने है वो पूरा नीचे से निकाल लिया है।
अब देखिए आप लोग, हम क्या करेंगे, हमारी जो भी चीड़ है उसके ऊपर हम एक एक वायर को फिक्स करेंगे। तो हम और हम जो ये सुई पास करेंगे वो ऊपर से करेंगे, वायर के ऊपर से, वो वायर अंदर फिट होना चाहिए और उसके ऊपर से। तो देखिए हम एक एक वायर सेट करते जा रहे हैं और चीड़ में से सुई लेते जा रहे हैं। आप इसे आराम से देखिए, आपको दिखेगा, आपको समझ आ जाएगा। और एक बार आप अगर पैटर्न समझ गए then it's a very easy process. देखिए मैं एक एक वायर सेट करती जा रही हूँ और सुई लेती जा रही हूँ, तो इससे वो वायर में फिट होती जा रही है हमारी जो भी चीड़ है वो। और हमने वाइट जो है वो सात मोती लिए, सात चीड़ ली है। आप काउंटिंग पे ध्यान रखें क्योंकि ये कम ज़्यादा ले लेंगे तो आप अटक जाएंगे और शेप सही नहीं बैठेगा। इसे आराम से करें। पहली वाली में थोड़ा प्रॉब्लम आएगा, थोड़ा आराम से, आगे एकदम सेट होगा, आपको समझ आ जाएगा। देखिए कैसे। और देखिए अब लास्ट वाले में आप क्या करेंगे, धागे के ऊपर रखिए और जो वो नॉट है ना आपको उसमें से निकालना है। जो नॉट बनाया है हमने धागे का एंड वाला, उसमें से आपको अपनी सुई को निकालना है थोड़ा जोर लगाकर। जैसे आपने अभी तक चीड़ पे फिक्स किया था वैसे आपको उस बार नॉट के ऊपर फिक्स करके और उसमें से निकाल देना है। और अब इसे खींच लीजिए। देखिए खींचते टाइम आप ऊपर एक हाथ से पकड़ के रखिए और दूसरी डोरी को खींचते रहिए। इससे आपकी जो भी एक्स्ट्रा धागा होगा, क्योंकि मैंने कहा धागा बड़ा लीजिए, वो उलझेगा नहीं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आप इसे देखिए ऐसे खींच लीजिए और अभी देखना कैसा स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो जाएगा। और एक और बात, अगर आप चाहते हैं कि आपकी राखी थोड़ी बीच में नहीं है, मुझे सही करनी है, तो आप पहले में सही कर सकते हैं। आप उसे अभी खींचने से पहले अलाइन कर सकते हैं यहाँ वहाँ। ये देखिए बनकर तैयार हो गया हमारा पहला स्ट्रक्चर। और इसे एकदम अच्छे से खींच लें ताकि एकदम अच्छा सा स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो जाए। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आज आपको ऐसी sakhiya wali rakhi सिखाएंगे। तो देखिए इसमें पहला हमने वाइट लगा दिया, अब अगला जो है वो हमारा ऐसा बनाना है हमें रेड और वाइट का कॉम्बो। तो हमने उस तरह से उतने मोती पिरो लिए। अब इन्हें भी हम वही उसके वायर के नीचे से ले लेंगे, खींच लेंगे और इस बार एकदम आसानी हो जाएगी आपको। हर चीड़ को हर वायर में फंसाना है, पर पहले से स्ट्रक्चर तय है तो। और देखिए चीड़ को फंसा दीजिए पूरी तरह से वायर को, वायर ऊपर नहीं रहना चाहिए। जो आपकी सुई पास ऑन होनी चाहिए वो चीड़ में से होगी, पर वायर नीचे फिट होना चाहिए, नहीं तो आपकी चीड़ बाहर निकल कर आ जाएगी।
ये ध्यान रखिए। और ये देखिए पीछे मैंने कहा पकड़ कर रखिए तो आपका कुछ इकट्ठा नहीं होगा और इसे वापस आप खींच लीजिए आराम से। ये देखिए कितने आराम से तन गई है। हम इसे खींचते रहेंगे बराबर। अब हम तीसरा वाला लेंगे। एक बात ध्यान रखिए दोस्तों कि आप जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं वो आप ऊपर से मत गिनिएगा, मतलब आप साखिए की देखेंगे सेकंड लाइन में कहाँ से लेना है, तो ऊपर से बीड्स को नहीं देख के हमें नीचे से लेना है, क्योंकि हमारा ये उल्टा जाता है। I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं। जैसे इसके अंदर थर्ड लाइन में आप अगर ऊपर से देखते तो आप पहले वाइट तीन लेते, फिर रेड लेते, फिर वाइट लेते और फिर एक रेड लेकर वाइट लेते और उसे आप डाल देते, पर वो उल्टा निकल के आ जाता क्योंकि हम वहाँ जाके उसे पलट देते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें बनाते वक्त। और बाकी आप एक बार करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो इसी तरह से हम पूरा स्टेप कर लेंगे बाकी का। इसे फंसा फंसा कर, ये बहुत इजी है राखी बनाना, खाली आपको एक ऐसा स्ट्रक्चर रेडी चाहिए। वो मैंने कहा आप थर्माकोल का भी यूज़ कर सकते हैं, सबके पास ऐसे वुडन प्लैंक अवेलेबल हो नहीं तो अगर बस थोड़ा सा उसमें भी अगर आप पिन लगाएं तो थोड़ी टाइट लगाएं, क्योंकि राखी अगर ऐसे ढीली ढीली बनेगी तो मज़ा नहीं आएगा। और दोस्तों बाई चांस अगर आपकी कोई चीड़ निकल जाती है, जैसे मैंने आपको कहा कि अगर वायर नीचे नहीं फंसा और आपने चीड़ में से सुई ली और निकल गया, तो आप उसे वापस खींच लीजिए ऊपर से, आराम से आपको आ जाएगा। मतलब गलतियाँ होती तो उसको सही भी हम इसमें थोड़ी कर सकते हैं, पर तो भी ध्यान से करिए एकदम फंसाने का काम। वैसे भी मैंने कहा आपको पहला वाला खाली थोड़ा ध्यान से करना है, उसके बाद तो एकदम इजी प्रोसेस है, आप भी बना लेंगे फटाक से ये राखी। आप इसमें चाहें तो एक साखिया कोई अलग कलर कॉम्बिनेशन का, दूसरा कोई अलग कलर कॉम्बिनेशन का भी बना सकते हैं। मैं आपको आज ये दो कलर से ही बनाना सिखा रही हूँ। मैंने इस video में आपको पूरा अच्छे से समझाने की कोशिश की है, पर गलती होने की आशा है। अगर आपको कुछ समझ नहीं आता है कि मैंने क्या बोला तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर पूछ सकते हैं। तो ये देखिए हमारा एक साखिया जो है वो बनकर तैयार हो गया है। ये कितना सुंदर लगता है जब ऐसे स्ट्रक्चर में आ जाता है। तो बस ये था इजी टू मेक साखिया। इस तरह हमने अपना दूसरा साखिया बना लिया है। और इसी तरह हम अपने बाकी के, आपको जितनी बड़ी राखी बनानी हो आप उस हिसाब से बनाइए। हम देखिए पांच साखी बनाकर एंड कर रहे हैं इसे। तो बस हम लास्ट वाली वाइट जो है वो लगाएंगे और इसे क्लोज़ कर देंगे। आपको ये video कैसा लगे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हम अब हमारे Cooking Hub channel पे कुछ क्रिएटिव चीज़ें भी डालेंगे, सो अगर आपको अच्छी लगे तो उन्हें लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट तो ज़रूर कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो वो भी ज़रूर कीजिएगा।
ये देखिए अब हम इसे एंड कर लेंगे। खींच लिया हमने अच्छे से। तो देखिए अब हम इसे एक नॉट मार देंगे यहाँ पे। ये पहली वायर में से निकालेंगे और फिर ये जो सर्कल बना है इसमें से निकाल दीजिए और खींच दीजिए और इसके पास में सेट कर दीजिए। अगर दोस्तों अगर आपका कहीं पे धागा ख़त्म हो जाता है या ख़त्म होने वाला हो तो इसी तरह से आप नॉट दे दीजिए और फिर से जो स्टार्टिंग से प्रोसेस किया वो कर लीजिए। मैं यहाँ पे डबल बार इसको एंड कर रही हूँ ताकि गलती से भी ये खुले नहीं। और देखिए दोस्तों ये राखी जो है ये हम सालों तक पहन कर रखें तो भी इसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो आपको ये ज़रूर बनानी चाहिए और ये काफ़ी सुंदर लगती है हमारे हाथों में। तो देखिए अट्रैक्टिव राखी इज़ रेडी। अब हम ये कट कर लेंगे यहाँ पे से और अपने नॉट्स को खोल लेंगे। आप सबसे कोने वाले से ही शुरू करें, जो आपने एंड में मारा हो उससे ढीला होने लगेगा ये, क्योंकि मैंने आपको कहा है कि आपको तान के बांधना है, एकदम कस के बांधना है, तो आपको थोड़ा सा ज़ोर लगाना पड़ेगा। और ऐसे करके हम एक एक खोल लेंगे सब। दोस्तों ये राखी जब हम देखते हैं तो हमें लगता है ये कैसे बनी होगी, कितना मुश्किल काम है। इनफैक्ट कुछ लोग इसे दो सुई से भी सिखाते हैं, पर I guess ये ज़्यादा सिंपल मेथड है। इसमें एक सुई और एकदम ईजीली आप ये सीख सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। एंड I hope आप भी मेरा video देखने के बाद ये सोच रहे होंगे कि हाँ ये राखी बनाना काफ़ी इजी काम है। तो देखिए दोस्तों हमारी राखी बन गई, हमने उसे नॉट्स खोल दिए हैं। यहाँ पे जो भी आपका एक्स्ट्रा थ्रेड हो वो वाला आप एक्स्ट्रा कट कर दें। अब देखिए हमारा जहाँ पे साखिया एंड हो रहा है हमारी राखी के दोनों तरफ हम एक नॉट बांध देंगे ताकि ये चीट ज़रा भी हिले नहीं। और दोस्तों अगर आप चाहें तो इसमें मूली का भी यूज़ कर सकते हैं, जो इस साइड वाले हैं, मतलब हमने जो स्टार्टिंग में ताना उसके लिए आप मूली का भी यूज़ कर सकते हैं, पर उसके लिए चीट बड़ी हो तो वो ज़्यादा सुंदर लगता है। तो देखिए दोस्तों नॉट हमने बांध ली है, हमारी राखी तैयार हो गई है। ये एक सिंपल सुंदर राखी है जो आप रेगुलर में पहने और अपने हाथों की शोभा बढ़ाएं। ये देखिए मैंने अलग-अलग टाइप की राखी बनाई है, सब साखी वाली है, अलग-अलग कलर कॉम्बिनेशंस के थ्रू है। तो आप देख लीजिए, आप ऐसे भी बना सकते हैं। Thank you for watching the video.